हेलो एवरीवन, राधे राधे। आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है। आज की वीडियो में आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ गुरुवार व्रत का जो है ना उद्यापन किस तरह से किया जाता है। जब आप गुरुवार व्रत का संकल्प लेते हैं कि आप कितने गुरुवार का व्रत करने वाले हैं, तो उस व्रत का जो है ना आपको उद्यापन ज़रूर करना चाहिए। तो बिल्कुल सरल विधि से जो है ना इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ। वैसे तो देखिए किसी ब्राह्मण को बुलाकर जो है ना इस उद्यापन को आपको करवाना चाहिए, लेकिन अगर ब्राह्मण उपलब्ध नहीं हो पा रहा है, नहीं बन पा रही है, तो आप अपने घर पर जो है ना सरल तरीके से इस व्रत का उद्यापन कर सकते हैं। व्रत का उद्यापन किस समय करना है? व्रत का उद्यापन जो है ना आपको सुबह के समय करना है। तो इस तरह से जो है ना सबसे पहले नीचे हल्दी और आटे से चौक पूर लीजिए, उसके ऊपर आप पटा या चौकी रख लीजिए। उसके ऊपर जो है ना नया आपको एक पीला वस्त्र बिछाना है, एकदम कोरा बिछाना है, याद रखें आप। तो मैंने यहाँ पर कोरा पीला वस्त्र बिछा दिया है। इसके ऊपर जो है ना आपको भगवान विष्णु की और लक्ष्मी जी की जो है ना तस्वीर रखनी है। अगर तस्वीर है तो तस्वीर रख लीजिए, अगर तस्वीर नहीं है तो आप यहाँ पर जो है ना मूर्ति भी रख सकते हैं। तो मैं आपको दोनों रख कर बताऊँगी, दोनों की पूजा करके बताऊँगी ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। दाहिने ओर जो है ना आपको घी का दीपक प्रज्वलित करना है। सबसे पहले पूजा में दीपक ही प्रज्वलित किया जाता है, तो मैंने यहाँ पर दीपक प्रज्वलित कर लिया है, दीपक का यहाँ पर पूजन भी कर लिया है। यहाँ पर जो है ना भगवान को हम स्नान कराएंगे। हम यहाँ पर जो है ना भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी, गणेश जी की, अगर आपके पास मूर्तियाँ हैं तो मूर्तियों को जो है ना आप स्नान ज़रूर कराएं। अगर तस्वीर है तो तस्वीरों को जो है ना भाव का स्नान करवाया जाता है। तो मेरे पास जो है ना मूर्तियाँ भी हैं इस तरह से भगवान लक्ष्मी जी, गणेश जी की और भगवान विष्णु की जो है ना इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर फूलों के ऊपर जो है ना भगवान विष्णु, लक्ष्मी जी, गणेश जी को जो है ना यहाँ पर विराजमान कर लिया है। उद्यापन वाले दिन जो है ना हो सके तो कलश स्थापना आप ज़रूर करें। वैसे तो देखिए अगर आप गिनकर अगर गुरुवार के व्रत कर रहे हैं तो हर गुरुवार के दिन जो है ना कलश स्थापना आपको ज़रूर करनी चाहिए। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो जिस दिन आप गुरु व्रत शुरू कर रहे हैं और जिस दिन उद्यापन कर रहे हैं उस दिन आप कलश स्थापना आपको ज़रूर करनी है। तो हो सके जितनी जो है ना पीली चीज़ों का यहाँ पर आपको यूज़ करना है। कलश के रूप में जो है ना मैं यहाँ पर पीतल के लोटे का यूज़ कर रही हूँ, उसमें मैंने कलावा बांधा है। हल्दी से जो है ना उसमें स्वास्तिक बना लीजिए आप, और नीचे चावलों का आसन आपको ज़रूर देना है। चौकी पर अगर जगह है तो चौकी पर विराजमान कर लीजिए, चौकी पर जगह नहीं है, मैंने देखिए छोटा सा पटा बिछाया है, तो इस तरह से जो है ना नीचे भी आप कलश को विराजमान कर सकते हैं। उसमें आम के या अशोक के पत्ते जो है ना इस तरह से पाँच सात पत्ते आप लगा दीजिए। कलश में क्या डालना है जल्दी से मैं आपको बता देती हूँ। एक फूल डाला है, रोली डाल दी है, थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए, चावल डाल दीजिए और एक सुपारी की गांठ, एक हल्दी की गांठ जो है ना इसके अंदर आपको डालनी है। एक फूल भी आप ज़रूर डालें येलो कलर का यानी पीले कलर का। इसके ऊपर हमने एक प्लेट रखी है, थोड़े से आपको चावल रखना है, उसके ऊपर हमने रख लिया है नारियल। नारियल में भी आपको कलावा ज़रूर बांधना है।
इसके बाद जो है ना सबसे पहले आप भगवान गणेश जी का मन में ध्यान ज़रूर करें। तस्वीर है तो तस्वीर चौकी पर तस्वीर रखकर तस्वीर पर भी जो है ना इस तरह से आपको ध्यान करना है। हमारे पास गणेश जी की मूर्ति है तो हमने इस बर्तन में जो है ना विराजमान कर लिया है। इसी बर्तन में हम भगवान को स्नान करवाएंगे। अगर पीतल का बर्तन है तो हो सके तो आप पीतल के बर्तन में भगवान को स्नान करवाएं। हमारे पास इस समय उपलब्ध नहीं था, इसीलिए मैंने यहाँ पर स्टील का इस तरह से का कटोरा ले लिया है। इस सबसे पहले हम गणेश जी को स्नान करवाएंगे, उसके बाद भगवान विष्णु लक्ष्मी जी को स्नान करवाएंगे। सबसे पहले जल में गंगा जल मिलाकर उस शुद्ध जल से आप स्नान करवाएं। उसके बाद हम करवा रहे हैं यहाँ पर पंचामृत से स्नान। तो इस तरह से जो है ना आपको स्नान करवाना है। उसी क्रम वही रहेगा, गणेश जी को, फिर भगवान विष्णु को, फिर लक्ष्मी जी को, और पंचामृत से स्नान कराने के बाद जो है ना शुद्ध जल से इस तरह से स्नान करा लें। और हाँ, गुरुवार का व्रत है तो हल्दी से स्नान आपको ज़रूर कराना है। तो भगवान विष्णु को जो है ना हम हम केवल भगवान विष्णु को हम हल्दी से स्नान करवाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पर चंदन से भी भगवान विष्णु को स्नान करवा सकते हैं। तो मैंने थोड़ी सी हल्दी ले ली है, इसे मैं जल में इस तरह से घोर लूँगी और घोरने के बाद जो है ना भगवान विष्णु को इस तरह से स्नान करवाऊंगी हल्दी से। हल्दी जो है ना इस पूजा में बहुत ज़्यादा विशेष मानी जाती है। तो देखिए इस तरह से आपको स्नान करवाना है और हल्दी से स्नान करवाने के बाद जो है ना आप यहाँ पर शुद्ध जल से भगवान विष्णु को स्नान करवाएं। भगवान विष्णु की दोनों तरफ, तस्वीर के दोनों तरफ जो है ना आपको केले के पत्ते ज़रूर लगाने हैं। मेरे पास केले के पत्ते देखिए उपलब्ध नहीं थे तो मैंने यहाँ पर केले के पत्ते लगाए हैं। हो सके तो केले के पत्ते आप ज़रूर लगाएं, क्योंकि इस पूजा में जो है ना केले के पत्ते का विशेष महत्व रहता है। इसके बाद मैंने भगवान को स्नान करवाने के बाद जो है ना अंग पोषण कर दिया है, अपने अपने स्थान पर जो है ना विराजमान करती कर दिया है। और देखिए इसके बाद मैं इत्र लगा रही हूँ। तो इसी विधि से जो है ना आपको पूजा करना है। साथ ही साथ जो है ना हम यहाँ पर तस्वीर की भी पूजा करेंगे। मैंने यहाँ पर गीले कपड़े से सबसे पहले तस्वीर को पोंछ दिया था, यहाँ पर आपको दिखा नहीं पाई। उसके बाद मैंने इत्र लगा दिया है। और भगवान के साथ साथ जो है ना कलश का पूजन भी आप ज़रूर करते जाएँ। तो कलश पर भी जो है ना हमने थोड़ा सा जल चढ़ा दिया, एक फूल में रोली चावल लगाकर रोली चावल चढ़ा दिए हैं। उसके बाद जो है ना हम यहाँ पर भगवान को भी यहाँ पर तिलक कर देंगे। कलश का पूजन भी करना अनिवार्य होता है। कलश पर हमारे सभी देवी देवताओं का निवास स्थान होता है। अगर गणेश जी की मूर्ति या तस्वीर आपके पास अलग से नहीं है तो कलश पर भी जो है ना गणेश जी के नाम का आप पूजन कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सभी देवी देवताओं का साथ में पूजन कर रही हूँ, आप चाहें तो अलग अलग भी कर सकते हैं। तो मैं एक छोटा सा क्रम आपको बता देती हूँ। सबसे पहले दीपक का पूजन करना है, उसके बाद गणेश जी का पूजन, उसके बाद कलश का पूजन, उसके बाद आपको भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी का पूजन करना है। तो क्रम जो है ना इस तरह से रहता है। इसके बाद जो है ना हम यहाँ पर कलावा रूपी वस्त्र अर्पित कर रहे हैं। अगर आपके पास भगवान के लिए अगर आप वस्त्र लेकर आए हैं तो आप वस्त्र पहना दीजिए, नहीं तो अगर वस्त्र नहीं है तो कलावा, दो दो कलावा जो है ना वस्त्र के रूप में इस तरह से अर्पित कर दें।
हम तस्वीर पर भी देखिए कलावा रूपी वस्त्र अर्पित कर दिया है जन, और यहाँ पर जो है ना कलश के ऊपर भी जो है ना मैंने यहाँ पर वस्त्र अर्पित किया है। उसके बाद जो है ना हम यहाँ पे जनेऊ चढ़ाएंगे। भगवान विष्णु को मैंने यहाँ पर जनेऊ चढ़ाया है, गणेश जी को जनेऊ चढ़ाऊंगी और हाँ कलश पर भी आपको जनेऊ ज़रूर चढ़ाना है। तो इसी तरह से जो है ना बहुत सरल तरीके से जो है ना उद्यापन की विधि होती है और जो लोग सरल तरीके से करना चाहते हैं वो इस व्रत को उद्यापन ज़रूर करें, क्योंकि जब तक आप व्रत का उद्यापन नहीं करते तब तक उस, उस व्रत का पूरा फल जो है ना आपको नहीं मिलता है। तो व्रत का उद्यापन करना बहुत ज़्यादा अनिवार्य होता है। इसके बाद जो है ना हम भगवान को धूप और दीप दिखाना है, तो मैंने आपको दिखा दिया, इस तरह से हाथ से दिखाया जाता है। उसके बाद जो है ना आप पीले कलर के फूल ही भगवान विष्णु को ज़रूर चढ़ाएं। पीली कलर की चीज़ें जो है ना इस व्रत में चढ़ाई जाती हैं। माला है तो माला चढ़ा दीजिए, अगर फूल है तो फूल इस तरह से आपको ज़रूर चढ़ाने हैं। बिल्कुल सरल सिंपल तरीके से जो है ना उद्यापन किया जाता है। कहीं भी कोई चीज़ अगर आपको समझ में नहीं आ रही है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट कर दें, जैसे ही मैं फ्री होंगी आपको पक्का मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी। तस्वीर पर फूल चढ़ाया, नीचे गिर गया तो वहाँ टिक नहीं रहा था, तो हो सके तो आप तस्वीर पर जो है ना माले का ही यूज़ करें, माला का यूज़ करें। मैं माला बोल माले बोल रही हूँ। इसके बाद जो है ना बृहस्पति व्रतवार व्रत की जो है ना कथा भी आती है, तो कथा भी जो है ना इस पूजा में आपको ज़रूर रखनी है। इसके बाद जो है ना आप लगाना है आपको भोग। तो मैंने यहाँ पर एक पान का पत्ता लिया है, पान के पत्ते की आप डंडी ज़रूर तोड़ लें, मैंने कई वीडियो में आपको दिखाई है। उसके बाद जो है ना बेसन का मैंने एक लड्डू रखा है। इसके बाद जो है ना एक फल रखा है मैंने, और इसमें रखनी है आपको चने की दाल रखनी है, थोड़ी सी गली हुई चने की दाल चढ़ाई जाती है इस व्रत में। थोड़ा सा मैंने इसमें गुड़ रखा है। तो इस तरह से जो है ना पान पर रखकर हम ये सारी चीज़ों का भोग लगाएंगे। आप चाहे पान का पत्ता अगर नहीं है तो कटोरी में रखकर भी आप लगा सकते हैं, हो सके तो पान के पत्ते का आप यूज़ ज़रूर करें। तो मैंने सारी चीज़ें जो है ना पान के पत्ते के ऊपर रख ली हैं। सभी देवी देवता जो है ना मिलजुल कर बांट लेंगे भोग को। तो इस पीली चीज़ें ही जो है ना इस व्रत में खाई जाती हैं, ये सब आप सबको ज़रूर पता है। तो हो सके तो आप उद्यापन वाले दिन जो है ना घर में बेसन के लड्डू बना लें और उसी का जो है ना भगवान को भोग लगाएं। तो इस तरह से जो है ना आपको भोग लगाना है। इसके बाद जो है ना पढ़नी है आपको कथा। तो कथा की पुस्तक आप सबके घर पर होगी, क्योंकि व्रत किया है तो कथा की पुस्तक हम सबसे पहले लेकर आते हैं। तो सबसे पहले जो है ना आप कथा की पुस्तक का पूजन करें। तो हल्दी और चावल लगाकर जो है ना इस तरह से आपको कथा का पूजन करना है। उसके बाद पढ़नी है आपको कथा। तो कथा किस तरह से पढ़ी जाती है, अपने सीधे हाथ में थोड़ी सी आपको चने की दाल रखनी है, एक फूल रखना है और उसके बाद जो है ना आपको पूरी कथा पढ़नी है। साथ में परिवार वालों को आप ज़रूर सम्मिलित करें। अगर आप शादीशुदा हैं तो अपने पति को भी इस व्रत में ज़रूर बिठा लें, क्योंकि पति पत्नी के बिना जो है ना अधूरी मानी जाती है ये पूजा। तो हो सके उद्यापन वाले दिन जो है ना जोड़े से आप ज़रूर करें। अगर कुंवारे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, अकेले भी कर सकते हैं। उसके बाद जो है ना इस व्रत का आज के दिन जो है ना संकल्प पूरा किया जाता है। तो संकल्प में जो है ना दान दिया जाता है। तो दान का जो है ना मैं आपको अलग से वीडियो बना कर बताऊँगी कि क्या क्या चीज़ों का दान किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है अगर पूरा विस्तार से बताती। तो ये जो है ना संकल्प का पूरा दान है, ये जो है ना आपको अपने गुरु को दान दिया जाता है। गुरुवार के व्रत में सबसे ज़्यादा महत्व जो है ना गुरु का ही माना जाता है। अगर आपके कोई गुरु नहीं है तो आप एक किसी ब्राह्मण को अपने घर पर बुलाकर उसे भोजन करवाएं और ये सारी चीज़ें जो है ना उसी को आपको दान देना है। मैं यहाँ पर संकल्प का जो दान मैंने निकाला है उसका यहाँ पर पूजन कर रही हूँ। हल्दी चावल चढ़ाकर मैंने दान का इस तरह से पूजन कर दिया है। हो सके तो अपने गुरु को ही ये सारी चीज़ें दान दें। अगर गुरु नहीं है तब आप किसी ब्राह्मण को बुलाकर जो है ना ये सारी चीज़ें आपको दान देना है। ये देखिए, ये है सुहाग का सामान माता लक्ष्मी जी के लिए जो है ना हम सुहाग का सामान लेकर आए हैं। तो सुहाग का सामान माता लक्ष्मी के लिए आप ज़रूर लेकर आए। पति की पूजा कर रहे हैं तो पत्नी को नहीं छोड़ना है, तो पत्नी के लिए भी जो है ना सुहाग का सामान आप ज़रूर चढ़ाएँ, जब भी जो है ना लक्ष्मी जी आप पर अपनी कृपा करेंगी। इसके बाद करेंगे हम केले के वृक्ष की पूजा। इस समय बहुत ज़्यादा तेज़ धूप है तो ये वीडियो बहुत शॉर्टकट में मैंने बनाया है। ये देखिए, ये है केले के वृक्ष की पूजा सामग्री। अभी बहुत ज़्यादा धूप थी तो मैं आपको यहाँ पर केले के वृक्ष की पूजा करके दिखा रही हूँ। ये केले का वृक्ष नहीं है, ये है केले का वृक्ष। स्पष्ट रूप से मैं आपको बता रही हूँ, मेरे यहाँ केले का पेड़ नहीं है, केले का पेड़ है, पेड़ था। तो इस तरह से जो है ना सबसे पहले आप जल चढ़ा दीजिए, थोड़ी हल्दी चढ़ा दी है, चावल चढ़ा दिए और इस तरह से लड्डू का और फल का जो है ना मैंने इस तरह से भोग लगा दिया। उसके बाद आप परिक्रमा कर लीजिए और आपके केले के वृक्ष की जो है ना बहुत सरल तरीके से मैंने आपको यहाँ पर पूजा करके दिखा दी है। विस्तार रूप से करना चाहते हैं तो इसका वीडियो मेरे चैनल पर है, हो सकेगा तो डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी लिंक दे दूँगी आपको। इसके बाद जो है ना आपको आरती करनी है। तो आप आरती तो आपको आती होगी भगवान विष्णु की, तो इस तरह से जो है ना इसके बाद आप आरती कर लें। और कहीं कोई अगर कमी रह गई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और देखिए पूजा का उद्यापन की तो देखिए बहुत बड़ी विस्तार विधि होती है, लेकिन मुझे यहाँ पर सिर्फ छोटा सा एक वीडियो बनाकर आपको दिखाना होता है, इसलिए जो है ना शॉर्टकट तरीके में मैं आपको दिखाने की कोशिश करती हूँ। थोड़ी सी चने की दाल और गुड़ जो है ना गाय के लिए आपको ज़रूर निकालना है। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ, गाय को आपको ज़रूर खिलाना है। जब आप गाय को गुड़ और चने की दाल खिलाते हैं तभी आपका गुरु ग्रह जो है ना बहुत ज़्यादा मजबूत होता है, तो इस बात का आप ध्यान रखें। गुरुवार का व्रत घर में सुख समृद्धि के लिए किया जाता है। अगर आप कुंवारे हैं तो जल्दी विवाह आपका हो जाता है। अगर आप गुरुवार का व्रत करते हैं, पति पत्नी के संबंध अगर अच्छे नहीं चल रहे हैं तब आप गुरुवार का व्रत कर सकते हैं। इससे जो है ना आपकी गृहस्थ जीवन जो है ना बहुत अच्छा हो जाता है। तो बिल्कुल सिंपल और सादा तरीके से जो है ना इस वीडियो में मैंने आपको दिखाया है। दान किसी ब्राह्मण को या गुरु को ही देना है, अपने घर में भोजन कराकर ही जो है ना आप इस दान को दें। तो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, बहुत सरल सिंपल तरीके से सारी चीज़ें जो है ना मैंने कवर करने की कोशिश की है। मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। जब तक के लिए जय श्री राधे मित्रों, राधे राधे।